गुजरात में तूफान बिपरजॉय को लेकर हाई अलर्ट जारी किया गया है और आशंका है कि अरब सागर से आ रही ये तूफान कुछ दिनों में गुजरात में लैंडफॉल करेगा। ये तूफान प्रचंड रूप भी ले सकता है, जिसका अलर्ट लगातार मौसम विभाग दे रहा है। वहीं केंद्रीय मंत्री गृह मंत्री ने भी 13 जून को चक्रवाती तूफान बिपरजॉय की तैयारियों की समीक्षा बैठक की थी। इस दौरान केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि केंद्र सरकार और राज्यों ने नौ सालों में मिलकर कई उपलब्धियां प्राप्त की हैं और नई आपदाओं से निपटने के लिए खुद को तैयार किया है। अमित शाह ने भरोसा दिलाया कि सरकार इसके लिए पूरी तरह से तैयार है और कहा कि हमारा उद्देश्य जीरो कैजुअल्टी सुनिश्चित करना और चक्रवाती तूफान बिपरजॉय से होने वाले संभावित नुकसान को कम से कम करना है। ताज़ा मौसम के हालातों की बात करें तो मुंबई में 13 जून को न्यूनतम तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई, क्योंकि शहर में चक्रवाती तूफान बिपरजॉय के कारण बारिश होना शुरू हो गई है। बिपरजॉय के प्रभाव से गुजरात के अरावली जिले में कई हिस्सों में भारी बारिश हुई है। गुजरात के सीएम भूपेंद्र पटेल ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि सिस्टम की तरफ से समय-समय पर जारी किए गए निर्देशों का पालन करें। एनडीआरएफ के डीआईजी ऑपरेशन मोहन सिंह शाहदी ने बताया कि उनका फोकस क्षेत्र कच्छ और सौराष्ट्र है, जहां लैंडफॉल की संभावना है। अब तक तीस हजार से ज्यादा लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने का काम किया गया है। वहीं चक्रवाती तूफान से प्रभावित जिलों में एनडीआरएफ की सत्रह और एसडीआरएफ की बारह टीमें तैनात कर दी गई हैं। आपको बता दें कि बिपरजॉय को ध्यान में रखते हुए सभी ट्रेनें और सारी फ्लाइट्स भी रद्द कर दी गई हैं। मौसम विभाग के मुताबिक बिपरजॉय के कारण इतनी तेज हवाएं चल सकती हैं कि पेड़ गिर सकते हैं। इसमें घरों को भी नुकसान होने की संभावना जताई गई है। टीन शेड गिरने के साथ ही तटों को भी नुकसान पहुंच सकता है और कुछ इलाकों में बारिश के साथ ही बाढ़ आने का खतरा भी है।